Hello everyone, welcome back my channel. आज हम bharwa shimla mirch ki sabji बनाएंगे। bharwa shimla mirch वैसे तो कई तरह से बनाई जाती है, पर हम आज प्याज के साथ इसको बनाएंगे। इसके लिए हमने लिया है तीन बड़े-बड़े प्याज, थोड़ा सा लहसुन, हरी मिर्ची, टमाटर और shimla mirch. आप जितनी चाहें अपने हिसाब से उतनी ले सकते हैं। और यहाँ पर हमने टमाटर का इस्तेमाल खटाई के लिए किया है। यदि आप टमाटर ना खाना चाहें तो आप इसमें नींबू, अमचूर या कच्ची अम्बी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर केवल अमचूर का इस्तेमाल किया है। प्याज को हम काट लेंगे और एक चॉपर में लहसुन, मिर्चें और थोड़ा सा सौंफ डालकर इसको हम थोड़ा सा मोटा-मोटा काट लेंगे। दरदरा सा हमने इसको पीस लिया है। इसको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब इसमें हम मिलाएंगे थोड़ा सा हल्दी, मिर्ची और सूखा धनिया, थोड़ा सा जो मोटा कुटा हुआ है। सूखे धनिया की मात्रा हम थोड़ी सी ज़्यादा लेंगे। थोड़ा सा मसाला है, सब्जी का मसाला हल्का सा, और नमक स्वाद के अनुसार डाल के इसको सारे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हम इस मसाले में थोड़ी सी कसूरी मेथी और धनिया भी डाल सकते हैं। मिक्स करने के बाद इसको हम एक तरफ रख लेंगे और अब मिर्चों को हम लेंगे और इसमें हम एक जगह पर थोड़ा सा छोटा सा कट लगा लेंगे। इस तरह से सभी मिर्चों में हमने कट लगा लिया है और इनको ऐसे उंगली से थोड़ा सा अंदर खाली कर लिया है। अब हम इसमें मसाले को भरेंगे। सभी मिर्चों में अच्छे से मसाले को दबा दबा करके भर लेंगे। इसको देखते देखते ही आप एक काम और कर सकते हैं, अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो साथ ही लाइक के बटन को भी दबा लीजिए। तो ये हमने सभी मिर्चों को भर लिया है और इसके ऊपर से जो हमने इसका टुकड़ा निकाला था उसको हम मिर्च के ऊपर वापस मसाले के ऊपर लगा देंगे और पूरी तरह से इसको हमने सेट कर दिया है, सभी मिर्चों पे हमने इसको कवर कर दिया है। अब हम थोड़ा सा बेसन लेंगे या मैदे का इस्तेमाल भी हम यहाँ पर कर सकते हैं। उससे जहाँ पर हमने कट लगाया था वहाँ पर इस बेसन को हम कवर कर देंगे, ढक्कन को कोट करके इसको सील कर देंगे ताकि जब हम मिर्चों को पकाएं तो इसमें से मसाला बाहर ना आ सके। तो इस तरह से हमने सभी मिर्चों को ऐसे बेसन से कवर कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, लोहे की कढ़ाई का हम यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं। इसमें हम तेल डालेंगे। इन मिर्चों को हम डीप फ्राई और शैलो फ्राई दोनों ही तरह से कर सकते हैं। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें मिर्चों को एक एक करके धीरे धीरे आराम से रखेंगे और इनको भून लेंगे। अलट पलट करके इनको अच्छे से हम पका लेंगे। ये देखिए हमारी एक तरफ से पक गई है तो हम इनकी साइड को चेंज कर देंगे ताकि चारों तरफ से मिर्चें जो है अच्छे से पक जाए। और ये देखिए हमारी मिर्चें तैयार हो गई हैं पक। इन मिर्चों को हम रोटी पराठा किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। रेसिपी पसंद आई हो तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें।
उम्मीद है आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक का बटन अवश्य दबाएं।
चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें।
तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।